हसान जी बताइए, आवाज़ क्लियर आ रही है कि नहीं आ रही है? सभी प्रशिक्षु साथी जुड़ जाएं जल्द से जल्द। जो लोग जुड़ चुके हैं आप लोग एक बार वीडियो को जहां भी जिस भी ग्रुप में जुड़े हुए हैं वहां शेयर कर दीजिए, क्योंकि नौ मार्च अब ज़्यादा दूर नहीं है, परसों ही है नौ मार्च। और हर ज़िले में हर डाइट में ज्ञापन पढ़ना एवं वहाँ से ज्ञापन का फॉरवर्ड होना अत्यंत आवश्यक है। सभी प्रशिक्षु साथी जल्द से जल्द जुड़ जाएं। जुड़ जाइए आप लोग सभी लोग। तब तक एक बार वीडियो जो है सभी जगह शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें। आलोक यादव, हसान खान जी और भी लोग हैं, थोड़ा शेयरिंग हो जाए वीडियो की, सभी लोग जुड़ जाएं तो हम अपनी बातों को तुरंत रख दें दस मिनट के अंदर, क्योंकि अभी बहुत सारा काम बाकी है। हर ज़िले में अभी बात करना बाकी है कि कौन किस ज़िले से जो है ज्ञापन देने में सक्रिय भूमिका निभा रहा है। हम्म। हाँ, अगला मिशन नौ मार्च ही होने वाला है। विसंगति का रिजल्ट यहाँ कापियाँ मंगाई गई हैं, पीएनपी कापी मंगाकर पीएनपी में, और देखा जाएगा कि क्या दिक्कत है उन कापियों में, उसके बाद विसंगति का रिजल्ट आ जाएगा। गुड इवनिंग, नमस्कार विनीत जी। ठीक है, सब लोग जुड़ रहे हैं, एक बार सभी लोग अच्छे से जुड़ जाएं। आवाज़ नहीं आ रही है क्या? बिजनौर अंकुर जी, आज आपके मुरादाबाद मंडल से कुछ पदाधिकारी नियुक्त होंगे। आज रात भर जो है नियुक्ति हो जाएगी सबकी। बिजनौर से जो जिला अध्यक्ष है उनका मोबाइल नंबर आ जाएगा सोशल मीडिया में, आप परेशान ना होइए।
आवाज़ नहीं आ रही है। बिल्कुल हसान जी, जौन जौनपुर से आपको तैयार रहना ही पड़ेगा। विवेक जी सीतापुर ज़िले से ध्यान दीजिएगा नौ तारीख को। विवेक यादव जी, चलिए जिन लोगों को जुड़ना था जुड़ गए हैं, बाकी ठीक है। ज्ञापन नौ तारीख को जो भी संगठन की तरफ से या जो हम लोगों की तैयारी थी वो सब भी हो चुकी है। भले ही आप लोग समय से ना जुड़े क्योंकि आप लोगों के पास समय नहीं रहता है, बहुत व्यस्त रहते हैं आप लोग। और सौरभ नाम है हाथरस के जिला अध्यक्ष का, डाइट से हैं, डाइट हाथरस से हैं विनीत जी, शाहजहाँपुर से, पीलीभीत, ठीक है। अबराल जी, अबराल जी आप भी जो है ध्यान दीजिएगा अपने ज़िले में ज्ञापन अवश्य पड़ जाए, बढ़िया है। अंकुर जी एक काम करिए, हमारे व्हाट्सएप नंबर पे अपने ज़िले के साथ जो है मैसेज कर दीजिए अगर बिजनौर ज़िले से आप तैयार हैं। सौरभ यादव जी आजमगढ़ से अभी कोई ऑफिशियली नियुक्त नहीं हुआ है दुर्गेश जी, तो अगर आप लोग जाना चाहें आप लोग जाइए, जो भी सुविधा होगी हम उपलब्ध करा देंगे। देखिए जो भी जो भी जिस ज़िले से आप लोग कह रहे हैं ना, तो आप लोग सब लोग अपना मोबाइल नंबर साथ में कमेंट करते जाइए। मोबाइल नंबर आप लोग नहीं कमेंट करते हैं तो फिर हम कहाँ से आप लोगों से संपर्क कर पाएंगे। मोबाइल नंबर नंबर अगर आप लोग कमेंट कर देंगे तो क्या होगा कि जितनी देर भी हम देखेंगे, सब कमेंट चेक करेंगे, तो आपका मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर जो भी होगा उसमें उठा के आपके ज़िले के ग्रुप में जोड़ देंगे, या तो जो है आपको जो है कॉल कर लेंगे। हम्म और जो छात्राएं हैं, जो छात्राएं जुड़ना चाहें वो पर्सनल मैसेज कर दें, वो मोबाइल नंबर अपना ना कमेंट करें। हाँ तनु जी, पीलीभीत ज़िला आप ही के उस पे है। दीपांशु जी कल हम आपको देखना चाहेंगे सुल्तानपुर डाइट में। कमेंट तो आप बहुत अच्छी अच्छी करते हैं। ठीक है, आप सभी लोग जो भी जुड़े हुए हैं, जो भी अपने ज़िलों में पदाधिकारियों से जुड़ना चाहते हैं, वो लोग अपना मोबाइल नंबर इसी लाइव वीडियो में कमेंट कर दें और कल तक में वो सब लोग जुड़ जाएंगे। परेशान मत होइए, कल तक में सब जुड़ जाएंगे। बिल्कुल सौरभ जी, फ़र्क क्यों नहीं पड़ता है, फ़र्क छोटी छोटी चीज़ों से बहुत पड़ता है। अनिकेत यादव जी आगरा, देखिए बहुत सी पदाधिक बहुत से पदाधिकारी इसमें जुड़ चुके हैं ऑलरेडी, हमारे कई ज़िलों की टीमें और पदाधिकारी जुड़ गए हैं, जो कि सब नौ तारीख को ज्ञापन में सम्मिलित होंगे। और कोशिश यही रहेगी कि नौ तारीख को आम प्रशिक्षु भी जाएं। ज्ञापन का जो मैटर होगा, जो ज्ञापन का पूरा मैटर होगा वो कल फेसबुक के इसी ग्रुप में पड़ जाएगा, प्लस उसके साथ साथ सभी व्हाट्सएप ग्रुपों में पड़ जाएगा। हमारा जो लेटर पैड है वो उपलब्ध रहेगा, वो लेटर पैड के साथ जो है पड़ा रहेगा। संगठन के जो पदाधिकारी हैं उनके पास उनका लेटर पैड है ही, लेकिन अगर बिल्कुल जो है सोनभद्र से प्रवीण तिवारी जी हैं वो भी बहुत सक्रिय हैं, तो अगर आप लोग चाहें तो हमारा लेटर पैड आप लोग प्रिंट आउट निकलवा के और उसको ले जाके उसी को ज्ञापन के रूप में दे सकते हैं, या खुद का मैटर अगर आप लोग बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं और उसको भी दे सकते हैं ज्ञापन के रूप में। मोबाइल नंबर कमेंट कर दीजिए। ब्रिजेश जी बरेली, आप तक आवाज़ आ ही रही होगी। बरेली मंडल देखिएगा थोड़ा ज्ञापन में, अभी आपको कॉल भी करेंगे थोड़ी देर बाद। नंबर इल्माश खान जी, आप जो है नंबर अपना कमेंट कर दीजिए। जिला ज़रूर आप लोग लिख दिया करिए। और आप लोग एक चीज़ और ध्यान दिया करिए कि अगर आपके नंबर पे कोई और भी मैसेज कर रहा है, क्योंकि यहाँ नंबर पड़ जाते हैं तो बहुत इधर उधर के मैसेज या कुछ अराजक तत्व होते हैं जो आपके नंबर उठा लेंगे और इधर उधर की एक्टिविटी में मैसेज करते रहेंगे, उनको ब्लॉक कर दीजिए। या कोई दिक्कत ज़्यादा कर रहा है तो हमें बताइए। देखिए <clears throat> नौ मार्च को ज्ञापन के लिए जो प्रक्रिया है वो हम बता दें। सुबह दस बजे जिला।
शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान हर ज़िले के खुल जाएंगे, खुल जाते हैं। आप लोग जो भी लोग हैं 10 से 11 के बीच में अपने अपने डाइट में, हाँ सुल्तानपुर से वेद प्रकाश सिंह जी हैं, दीपांशु जी आप अपना नंबर कमेंट कर दीजिए, आपको वेद प्रकाश जी से संपर्क करवा देंगे। तो पीलीभीत से तनु महेश्वरी जी हैं, तनु महेश्वरी जी अपना नंबर कमेंट कर दीजिए, लाइव में आप जुड़े हुए हैं, नंबर कमेंट कर दीजिए पीलीभीत जिला अध्यक्ष के नाम से। तो ठीक है, सब लोग आप, हाँ सब लोग आप अपना नंबर कमेंट कर दीजिए। आज सबका नंबर सबके में और कॉल या मैसेज कुछ ना कुछ पहुंचेगा कल तक में, कल शाम तक में। और एक चीज़ ये है कि बाकी लोग जो और लोग आप लोग जो और एक्टिव हैं इस समय सोशल मीडिया में, वो लोग थोड़ा इस इन नंबरों पे कमेंट मत कीजिएगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा कमेंट हो जाएंगी तो हम देखने नहीं पाएंगे कि कहाँ कौन सी कमेंट चली गई। देखिए मऊ के ज़िला अध्यक्ष ने अपना मोबाइल नंबर कमेंट कर दिया है, ठीक है। बस इसी तरह से यूनिटी बन जाएगी। यूनिटी ऑलरेडी हम कई ज़िलों में जो है बात कर चुके हैं और कई ज़िले हैं उधर अभी मुरादाबाद मंडल से हमारे प्रशिक्षु साथी का फ़ोन आया था, उन्होंने कहा है कि मुरादाबाद मंडल के चारों ज़िलों में ज्ञापन की प्रक्रिया वो किसी न किसी तरह से करवाएं करवाएंगे, ठीक है। तो बस यही है। देखिए एक चीज़ बताएं, जो आप लोगों ने ईमेल भेजी थी, आप लोगों को, बहुत लोगों को लगता है कि उसका शायद कुछ असर रिस्पांस नहीं हुआ है, रिस्पांस मिला है, उसका असर हुआ है। जानते हैं क्या है, जो मोबाइल नंबर सोनी गोविंद जी आप कमेंट कर दीजिए अपना, मथुरा डाइट से अगर आप हैं। देखिए जो पीएनपी या एससीईआरटी या कोई भी सरकारी संस्थान होता है, एक ही ईमेल का वो इस्तेमाल करता है। जब वो एक ही ईमेल का इस्तेमाल करता है और आप उनका जितना भी कार्य है, मोबाइल नंबर, सभी लोग मोबाइल नंबर कमेंट कर दीजिए, सबके ज़िले के ग्रुप में हम उनको जोड़ देंगे, बस पूछिए नहीं बार बार। देखिए क्या है कि जब आप लोगों ने ईमेल करना शुरू किया, उनके कुछ महत्वपूर्ण ईमेल भी उसमें आते हैं जिनको देखकर उन्हें काम करना होता है। आपने काम करना, आपने ईमेल करना शुरू किया, वो डिस्टर्ब होना शुरू हुए, क्योंकि ईमेल एक दो की संख्या में नहीं गए हैं, हज़ारों की संख्या में ईमेल गए हैं वहाँ पे। जब हज़ारों की संख्या में ईमेल गए हैं, लगभग पाँच हज़ार छः हज़ार तो हमारे पास ऐसे हैं, लगभग एक अंदाज़ा है, क्योंकि गैलरी हम क्लियर कर दिए थे तो पाँच छः हज़ार के आसपास स्क्रीनशॉट आए हुए थे। उसके बाद भी अभी बहुत से लोग होंगे जो स्क्रीनशॉट नहीं भेजे होंगे, अब वो लोग भी ईमेल दिए होंगे।
ठीक है, तो यही कह रहे हैं कि जब आप ईमेल भेजना शुरू किए, वो लोग अपना महत्वपूर्ण कोई काम कर रहे होंगे, उससे वो लोग डिस्टर्ब हुए। जब सार्थक यादव है कन्नौज जिला अध्यक्ष, जब वो डिस्टर्ब हुए वहीं से उनको दिक्कत होने लगी। अगर वो एक बार इस बारे में सोचे भी नहीं होंगे कि यार थर्ड सेमेस्टर एग्जाम का कोई मैटर भी है क्या, तो उनके दिमाग में ये बात आई होगी। और ये बात आई है क्योंकि वहाँ हमारी पीएनपी में बात हुई है किसी से, वो नाम हम ओपन नहीं करेंगे। उन्होंने ये कहा है कि आज जो ईमेल पड़े हैं उससे कहीं ना कहीं यहाँ प्रभाव रहा है, इस बारे में बातचीत हुई है। छोटी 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 चीज़ें ही बहुत फ़र्क कर देती हैं। आप लोगों को लगता है कि यार कुछ नहीं हुआ है, परिणाम एक दिन में नहीं दिख जाता है। जब आप धीरे धीरे शुरुआत करेंगे तो परिणाम एक निश्चित समय के बाद आपको दिखने लगेगा। थर्ड सेमेस्टर एग्जाम अप्रैल प्रथम वीक, जो हमारा मुद्दा है, थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम अप्रैल प्रथम वीक प्रथम वीक में <clears throat> हमें हर हाल में कराना है अपना। जो पंचानवे हज़ार साथी हमारे पास हैं और जो जिनका एक सब्जेक्ट में या जिनका सेमेस्टर बैक नहीं है, उनके सब के एग्ज़ाम अप्रैल प्रथम वीक में अगर हो जाते हैं तो मैं आप लोगों को बता दूँ, हमारी एक कोशिश ये भी रहेगी कि पहले हम बात रखेंगे पीएनपी में, क्योंकि अभी हम जाएंगे दस या ग्यारह तारीख को पीएनपी जाएंगे। आप लोग ज्ञापन एक बार दीजिए और ज्ञापन जब आप लोग देंगे तो सीधी सी बात है कि हम उसके बाद पीएनपी जाएंगे। पीएनपी <clears throat> जब हम जाएंगे तो वहाँ एक बात ये भी रखेंगे कि अगर जो जिन साथियों का बैक लगा हुआ है उन साथियों का एग्ज़ाम थर्ड सेमेस्टर एग्ज़ाम के साथ अगर कराना संभव हो पाए तो उनका एग्ज़ाम भी थर्ड सेमेस्टर एग्ज़ाम के साथ करवा लिया जाए। वैसे दिक्कतें तो काफ़ी हैं, लेकिन फिर भी अगर एक बार कोशिश की जाती है और उन साथियों का एग्ज़ाम हो जाता है तो इसमें कहीं ना कहीं हमारे उन इकहत्तर हज़ार जो साथी हैं वो भी साथ में शामिल हो जाएंगे आगे आगे, आगे आने वाली भर्ती के लिए। और अगर मान लीजिए तीसरे सेमेस्टर के साथ नहीं होता है तब भी चौथे सेमेस्टर के साथ तो हम ज़रूर निश्चित रूप से पूरी तरह से करवाने के लिए जोर डालेंगे पीएनपी में, क्योंकि अगर चौथे सेमेस्टर और तीसरे सेमेस्टर के साथ नहीं हुआ इन लोगों का एग्ज़ाम तो ये लोग बहुत बुरी तरह डीएलएड में फंसने वाले हैं फिर, क्योंकि अभी बैच भी नहीं आया है, बहुत लेट हो जाएंगे ये लोग। तो जिनका बैक लगा हुआ है सबसे पहले तो वो लोग संगठित हो जाएं। आप अगर किसी आपको लगता है कि यार हम अकेले हैं, हम क्या कर सकते हैं अकेले, आप अकेले नहीं हैं, आप अकेले ही बहुत कुछ कर सकते हैं। आपके कॉलेज में आप ही की तरह कई लड़के होंगे, उनके जो है हर जगह कहीं ना कहीं कोई ना कोई दोस्त होगा, सोशल मीडिया है, वहाँ डालिए किसका बैक लगा है, उनके नंबर उठाइए, व्हाट्सएप ग्रुप बनाइए, ज़्यादा से ज़्यादा बैक वालों के व्हाट्सएप ग्रुप बनाइए, व्हाट्सएप ग्रुप में जो है हमें ऐड कर दीजिए, हमारा नंबर है, सब लोग संगठित हो जाएंगे। और वहाँ से जब यूनिटी इकट्ठा होगी तो आपके नेतृत्व के लिए हम तैयार हैं। लेकिन यही है कि जिनकी समस्या है जब वही लोग सामने नहीं आएंगे तो हम यहाँ पीएनपी जाकर अपनी बात रख देंगे बस, और इससे ज़्यादा थोड़ी कुछ हो पाएगा।
तो बैक वालों के लिए फ़िलहाल यही है, हमसे जितना भी हमारी कोशिश होगी यही रहेगी कि थर्ड सेमेस्टर के साथ उन लोगों के भी एग्ज़ाम हो जाए, ठीक है। बाकी अब आपको ज्ञापन के बारे में बता दें, कुछ चीज़ें बोलने वाले हैं। आप लोग जो भी जाएं डाइट प्राचार्य से यही निवेदन कीजिएगा कि सर जो हम आप लोगों को ये ज्ञापन दे रहे हैं कि हमारा थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम अप्रैल में हो जाए, ताकि हम आगामी शिक्षक भर्ती, टेट और अन्य जगहों पर एग्ज़ाम दे सकें और समय से हमारा बैच पूरा हो सके। तो उनसे यही कहिएगा कि सर ये जो ज्ञापन हम दे रहे हैं इसको आप अपने पास तक मत रखिए, क्योंकि आप अपने पास तक अगर इसे रख लेंगे तो इसका कोई मतलब नहीं होगा। इसको पीएनपी को आप अपने लेटर पैड से फॉरवर्ड कर दीजिए। अगर आप हमारे, हम आपके प्रशिक्षु हैं, आपके ज़िले में पढ़ते हैं, आप हमारे लिए इतना कर दीजिए सर कि आप अपने लेटर पैड से ये लिख कर पीएनपी से भेज दीजिए कि इन लोगों का एग्ज़ाम अप्रैल प्रथम वीक में करवा लिया जाए, ताकि चुनाव से पहले इन लोगों का एग्ज़ाम हो जाए, सत्र लेट ना हो, वैकेंसी में बैठ सकें। देखिए डाइट प्राचार्य अगर ये बात अपने लेटर पैड से लिख देते हैं, पीएनपी को फॉरवर्ड कर देते हैं, तो इसका बहुत ज़्यादा असर पीएनपी पे पड़ने वाला है, क्योंकि <clears throat> जो सिस्टम है वो चलता डाइटों से ही है। डाइट छोटी छोटी इकाइयाँ हैं, अगर वहाँ से बात ये पहुँचने लगी कि हमारा एग्ज़ाम जो हमारे प्रशिक्षु हैं, जो हमारे ज़िले में प्रशिक्षु हैं, उनका एग्ज़ाम अप्रैल में कराया जाए, तो पीएनपी निश्चित रूप से अप्रैल में एग्ज़ाम करा लेगी। इस चीज़ को एकदम हल्के में मत लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि पीएनपी नियामक में ही भीड़ इकट्ठा हो, वो तो अंतिम रास्ता है। अगर नहीं सकारात्मक परिणाम आए तो अंतिम रास्ता है, लेकिन हमें इतना विश्वास है कि अगर सड़सठ अड़सठ डाइटों में से चालीस पचास डाइट के प्रवक्ता भी इस चीज़ को लिख दिए तो आप लोगों का, हमारा और जिन प्रशिक्षुओं का एग्ज़ाम होना है वो सब अप्रैल प्रथम वीक में हो जाएगा। ठीक है, इस चीज़ को एकदम ध्यान दीजिए। और एक चीज़, डाइट प्राचार्य से जाइए, आराम से बात करिए, कोई भी उनसे किसी भी प्राचार्य से किसी भी तरह की बहसबाजी मत कीजिएगा, निवेदन कीजिएगा ताकि वो ज्ञापन को पीएनपी तक फॉरवर्ड कर देंगे। अगर आप लोग बहस कर दिए तो वो कह देंगे ठीक है हम फॉरवर्ड कर देंगे, फिर फॉरवर्ड नहीं करेंगे तो कोई मतलब नहीं होगा। शांतिपूर्वक जाइए और शांतिपूर्वक जाकर जो है <clears throat> एग्ज़ाम के लिए ज्ञापन दीजिए, ठीक है।
जो डाइट प्राचार्य से आप लोग निवेदन करेंगे वो यही कीजिए कि सर एक बार आप, वो हो सकता है कि कहें भी कि इससे यार क्या होगा, क्यों परेशान हो, जब एग्ज़ाम होना होगा हो ही जाएगा, तो कह दीजिए कि सर जब एग्ज़ाम होना होगा हो जाएगा, लेकिन आप एक बार ये अपने लेटर पैड से इसको फॉरवर्ड कर दीजिए बस। साक्षी गौतम जी, थर्ड सेमेस्टर के एग्ज़ाम का हमें नहीं पता है कि कब होंगे, लेकिन अगर हम लोग सही तरीके से लड़ेंगे तो एग्ज़ाम अप्रैल प्रथम वीक में हो जाएंगे, ठीक है। और बाकी नौ तारीख को, हरिओम जी नौ तारीख को गोंडा में आप ज्ञापन दिलवा देंगे, हमें पूरा भरोसा है। और नौ तारीख को ज्ञापन पढ़ना है परसों के दिन, उम्मीद है हर ज़िले में पड़ जाएगा, जहां छूट जाएगा वहां दस को ग्यारह को हर हाल में हमें सड़सठ के सड़सठ जिलों जो डाइट है, अड़सठ डाइट है, कुछ अभी नए भी डाइट हैं जो चालू हुए हैं, तो हर जगह ज्ञापन पढ़ना चाहिए। पीएनपी में जिस दिन हम जाएंगे उस दिन लिखित रूप से थर्ड सेमेस्टर एग्ज़ाम के लिए ज्ञापन दे के आएंगे। ग्यारह को दस, ग्यारह या बारह, इन्हीं तीन में से एक डेट में हम पीएनपी में जाएंगे, क्योंकि पहले थोड़ा सा रिस्पांस देख लें कि हर ज़िले में क्या हुआ है। एक चीज़ और, जो लोग आप लोग ज्ञापन देने जाइएगा तो जो वहाँ आप लोग फोटो खींचेंगे, पिक क्लिक करेंगे, उसको डीएलएड संयुक्त प्रशिक्षु मोर्चा के इस ग्रुप में आके ज़रूर पोस्ट कीजिएगा। पोस्ट इसलिए कीजिएगा ताकि जो लोग अभी सो रहे हैं, जो लोगों को लगता है कि यार कुछ होना चाहिए, वो लोग इस सब में शामिल हो सकें। तो इसलिए इस ग्रुप में पोस्ट ज़रूर कीजिएगा, पोस्ट सबकी अप्रूव होगी। देखिए <clears throat> इसीलिए कह रहे हैं दस से ग्यारह के बीच में आप लोग जाइएगा। जब वहाँ कोई ये बोले कि आप लोग की टीचिंग लगी है, आप लोग यहाँ क्यों हैं, तो उनसे कहिएगा कि सर अभी आप ज्ञापन स्वीकृत कीजिए, उसके बाद हम टीचिंग करने जा रहे हैं। आज हम टीचिंग करने एक घंटा डेढ़ घंटा लेट से जाएंगे, उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा इतना ज़्यादा, उससे कोई मैटर नहीं होने वाला। क्या जो जिसको वेतन मिलता है, जो सरकारी टीचर है, क्या वो लेट नहीं जाता है? लेट जाता है, वो लेट वहाँ साइन होते हैं उसके, ठीक है। तो आप लोग तो ऐसे भी अभी प्रशिक्षु ही हैं, तो ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक ज्ञापन दे के और उनको कह दीजिएगा कि हम जो है टीचिंग करने जाएंगे। उसके बाद हम लोग बस टीचिंग करने जा ही रहे हैं, ये है कि हमारा थर्ड सेमेस्टर का एग्जाम भी हो जाए समय से, इसलिए आए हुए हैं ज्ञापन देने।
देखिए, हम जितनी यूनिटी इकट्ठा कर सकते हैं हम कर रहे हैं। <clears throat> नौ तारीख को जो संगठन के पदाधिकारी हैं वो लोग अपने अपने ज़िले से तो जाएंगे ही, प्लस अगर उस पर जहां संगठन के पदाधिकारी नहीं है या जहां थोड़ा निष्क्रिय है वहां से अगर प्रशिक्षु जाएंगे तो बहुत अच्छा होगा। हम्म इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। बाकी रही बात पीएनपी में धरने की, उसकी भी डेट आएगी, लेकिन यही है कि अगर काम आप लोगों के डाइट से बन जाता है तो पीएनपी आने की कोई आवश्यकता नहीं है। क्योंकि बात यह है कि अगर आप आज एक सेंटेंस सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, अगर आज आप अपने घर से निकलकर अपने ज़िले के डाइट में नहीं जा पा रहे हैं तो <clears throat> आप पीएनपी नहीं आ पाएंगे। फर्जी हमको चाहे जो आप लोग आश्वासन देते रहें कि पीएनपी आएंगे आएंगे, नहीं आ पाएंगे आप लोग, क्योंकि यहाँ भी तो वही समस्या है। यहाँ तो वैसे भी आ, आना है आपको दूसरे ज़िले से, हम्म दूसरे ज़िले से आना है, आप अपने ज़िले के डाइट तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, अपने डाइट में आप अपनी बातों को, अपनी मांगों को जो है सही तरीके से रख नहीं पा रहे हैं, और पीएनपी में आप कह रहे हैं कि हम पीएनपी आएंगे। एक बार डाइट जाइए, डाइट में ज्ञापन दीजिए, हम पीएनपी जाएंगे, पीएनपी से जो भी सूचना होगी आपको ग्यारह या बारह तारीख को हम दे देंगे कि उसका कुछ असर हुआ हो रहा है या नहीं हो रहा है। अप्रैल में एग्ज़ाम कराने की कुछ बात चल रही है यहाँ या नहीं चल रही है। अगर बात चलेगी, वहाँ से कोई आश्वासन मिल जाता है तो, तो ठीक है, नहीं मिलता है तो हम पीएनपी में धरने की भी डेट घोषित करेंगे। ये डेट पंद्रह मार्च के आसपास ही रहेगी। तब आइएगा सभी लोग पीएनपी, सबका यहाँ प्रयागराज में स्वागत है, लेकिन उसके पहले आप अपने ज़िले के डाइट तक ज़रूर पहुँचिए, ठीक है। बागपत से अभी कोई जिलाध्यक्ष नहीं है, अगर आप लोगों के उसमें कोई सक्रिय हो तो आप अपना मोबाइल नंबर कमेंट कर दीजिए, हम संपर्क कर लेंगे, ठीक। बस्ती ज़िले से गुलाब तिवारी जी ज्ञापन ज़रूर दिलवाइए और उसको, और हाँ एक चीज़ और, अगर आप लोग कर सकें तो इसको मीडिया तक भी पहुंचाइए। जो आप लोग वहाँ ज्ञापन की फ़ोटो खींचें, अपने अपने ज़िले की मीडिया को ज़रूर दीजिए और मीडिया को प्रकाशित करने के लिए कहिए, प्रकाशित करवाइए, इसका बहुत असर पड़ता है। आप लोगों को लगता है कि कोई असर नहीं होता, लेकिन असर बहुत पड़ता है। मऊ के जिला अध्यक्ष ने अभी अपना नंबर कमेंट किया है, मनीष यादव जी हैं। <clears throat> असर बहुत पड़ता है और यही है कि ये मत सोचिए कि कोई असर नहीं पड़ता है। जब तक आप ये एकदम सोचते रहेंगे कोई असर नहीं पड़ता है, कुछ नहीं होता है, तब तक कुछ होने वाला भी नहीं है। जब अपने दिमाग से आप ये निकाल देंगे कि असर नहीं पड़ता है, तभी काम बनेगा। क्योंकि छोटी छोटी चीज़ों का हम अगर चार बार पीएनपी जाके और सचिव से ये कहें कि थर्ड सेमेस्टर के एग्जाम अप्रैल में होगा, तो उसका भी असर पड़ता है।
उसको बार बार ये एहसास होगा। एक जो है आप लोगों के बीच में इस समय बहुत भ्रम बना हुआ है प्रथम सेमेस्टर प्रमोट को लेके कि उसका क्या होने वाला है। तो उसका हम बता दें, पीएनपी में दो बार हम बात कर चुके हैं प्रथम सेमेस्टर प्रमोट के लिए, उसमें यही कह रहे हैं, सीधे तौर पे वो यही कह रहे हैं कि कैंसिल होगा, लेकिन <clears throat> लिखित रूप से अभी आदेश नहीं आया है क्योंकि एससीईआरटी को कुछ चीज़ें अभी गई हुई हैं, एससीईआरटी को पत्र भेजे गए हैं इस संदर्भ में। एससीईआरटी से जब वो चीज़ें यहाँ पीएनपी तक आदेश के रूप में आ जाएंगी तब थोड़ा हंड्रेड परसेंट क्लियर हो पाएगा। बाकी आप लोग ये मान के चलिए कि निन्यानवे परसेंट प्रमोट आप लोगों का कैंसिल होगा। तो चलिए परेशान मत होइए और ना ही अभी भ्रमित होइए। बाकी रही बात पढ़ने की कि फर्स्ट पढ़ें कि थर्ड पढ़ें कि सेकंड पढ़ें, तो सेकंड में जिसका जिस सब्जेक्ट में बैक लगा है उसको पढ़िए, और प्लस प्रथम सेमेस्टर आप पढ़ते जाइए, लेकिन थर्ड सेमेस्टर सबसे पहले पढ़िए, क्योंकि अगर मान लीजिए बैक पेपर अभी नहीं हुआ तो थर्ड सेमेस्टर थर्ड का पेपर थर्ड सेमेस्टर का पेपर होगा। क्योंकि जिस तरह से हमें सक्रियता दिख रही है सबकी, हमें लग रहा है कि कल ज्ञापन हर जगह पड़ने वाला है, कई जिलों में पड़ने वाला है। अगर ज्ञापन पड़ा, वो ज्ञापन फॉरवर्ड हुआ तो एग्ज़ाम डेट अप्रैल दस अप्रैल के पहले पहले आपकी एग्ज़ाम की डेटें होंगी, ये चीज़ भी आप देख लीजिएगा। तो यही है कि नौ मार्च एक डेट आप लोग निश्चित कर लीजिए, निश्चित है संगठन के द्वारा। बाकी जो मैटर होगा वो ग्रुप में कल सुबह पड़ जाएगा, उसको सब लोग अपने पास प्रिंट आउट निकलवा के रख लीजिएगा। हर जिले के जिला अध्यक्ष, कार्यकारिणी, अपर सचिव सभी लोग 10 से 11 बजे के बीच में अपने अपने डाइट पहुंच जाएं। कोई किसी को फ़ोन करने की आवश्यकता नहीं है, अपने लिए खुद आइए, खुद पहुंच जाइए वहाँ, क्योंकि जब तक अपने लिए आप स्वयं आगे नहीं आएंगे तब तक कुछ नहीं होने वाला है। अगर इससे बात बनती है तो ठीक है, नहीं बनती तो 15 मार्च के आसपास आप लोगों को पीएनपी घेराव की डेट दे दी जाएगी, पीएनपी में धरना होगा। एग्जाम अप्रैल प्रथम वीक में हम कराने के लिए पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं, करते रहेंगे, आप लोग परेशान मत होइए। और जिनका बैक लगा है वो लोग भी परेशान ना हो, उनके लिए यही है कि पहले तो कोशिश करेंगे कि थर्ड सेमेस्टर का जो एग्ज़ाम हो रहा है, हम सचिव जी के सामने जब ज्ञापन देने जाएंगे तो उसमें यही मांग हम रखेंगे कि हो उनका भी एग्ज़ाम। लेकिन अगर मान लीजिए किसी कारणवश, क्योंकि समय बहुत कम है और वो पहले नियमावली यही सारी चीज़ें बताएंगे, अगर हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता चौथे सेमेस्टर के एग्ज़ाम के साथ हम निश्चित रूप से आप लोगों का बैक पेपर करवाने की मांग रख देंगे और करवाएंगे भी।
ठीक है, लिखित रूप से कोई भी प्रमोट कैंसिल होने का आदेश नहीं आया है, तब तक तब तक आप लोग अपना प्रमोट कैंसिल मत मानिए। जब आदेश आ जाए तब आप लोग अपना प्रमोट कैंसिल मानिए। संभावना प्रमोट कैंसिल होने की ज़्यादा है, क्योंकि पीएनपी हम दो बार तीन बार जा चुके हैं, वहाँ यही बोला गया है। अभिसंगत के कारण जिनका रिजल्ट रुका हुआ है, सचिव जी ने कहा है कि उनकी कॉपी हम पीएनपी मंगा के पूरी जांच करके और जो है उनका रिजल्ट जल्द से जल्द घोषित कर देंगे पंद्रह बीस दिन के अंदर। और अगर नहीं हो रहा है तो वो लोग अलग से पीएनपी में आके इकट्ठा हो जाएं और चलें हमारे साथ, सचिव से सीधे बात करें कि जो है कब रिजल्ट आप देने वाले हैं, क्योंकि बहुत हो गया, डेढ़ महीना हो गया, रिजल्ट नहीं आ रहा है। ठीक है, कल आप लोगों को डिटेल ग्रुप में मिल जाएगी, सभी व्हाट्सएप ग्रुपों में मिल जाएगा, ज्ञापन का लेटर पैड पूरा मिल जाएगा। नौ तारीख को दस से ग्यारह बजे के बीच में अपने डाइट एक ही लेटर पैड, देखिए हम एक लेटर पैड यहाँ से अपना डाल देंगे, पूरा मैटर लिखा हुआ प्रिंटेड लेटर पैड डालेंगे, तो जो भी उसको निकलवा के जाना चाहे निकलवा के जा सकता है। बाकी अगर जिला अध्यक्ष अपना लेटर पैड इस्तेमाल करना चाहे तो जिला अध्यक्ष अपना लेटर पैड इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैटर सभी लेटर पैड में एक ही होना चाहिए, मैटर अलग अलग नहीं होना चाहिए, क्योंकि अलग अलग मैटर होने से दिक्कत बढ़ जाएगी। मैटर एक ही हो, मुद्दा एक हो। और डाइट प्राचार्यों से ये निवेदन जरूर करिए कि सर अगर आपने आज एक ज्ञापन अपने लेटर पैड से फॉरवर्ड कर दिया बच सकता है, शिक्षक भर्ती में हम शामिल हो सकते हैं। बाकी कल सुबह से ग्रुप में पोस्ट करके और हफ्ते दस दिन का समय तो मिलेगा ही, परेशान मत होइए मीना जी। तो <clears throat> कल हम ग्रुप में सुबह दस बजे के बाद एक्टिव होके और सारी पोस्ट कर देंगे। आप लोग एक चीज़ और ध्यान दिया करिए, ग्रुप जब आप लोग खोला करिए तो उसमें बहुत सी पोस्ट रहती हैं, तो आप लोगों को बहुत पोस्ट मिलती नहीं है। ग्रुप में एक जगह लिखा है अनाउंसमेंट, अनाउंसमेंट में जाके आप लोग जब खोलेंगे तो वहाँ सारी पोस्ट मिल जाएंगी एक तरफ से। ठीक है, स्क्रूटनी की प्रक्रिया अभी जब आदेश आएगा उसके बाद ही स्क्रूटनी की प्रक्रिया शुरू होगी। हमारा नंबर, हाँ हमारा नंबर अगर जिसके पास ना हो तो एक बार आप लोग सुन लीजिए, लिख लीजिए, इक्यानवे चालीस बावन सत्रह सैंतीस। तीन होंगे आज। कोशिश हम खूब करते हैं कि जो है सबका रिप्लाई दे सके, सबका फ़ोन रिसीव कर सकें, लेकिन अब यही है कि हम भी कितना कर सकते हैं, जितना किया होता उतना करते हैं।
9 मार्च 10 से 11 बजे प्रदेश का कोई भी डाइट आप लोगों से बचना नहीं चाहिए। हर जगह ज्ञापन पड़े, ज्ञापन पीएनपी सचिव को फॉरवर्ड हो। सभी प्रशिक्षु साथी इस चीज़ को एक ध्यान देंगे और सभी लोग आप लोग समय से पहुंच जाइएगा, कोई किसी के फ़ोन कॉल का इंतज़ार मत कीजिएगा, ठीक है। धन्यवाद, नमस्कार सभी प्रशिक्षु साथियों को।